नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बहुत जल्द बच्चों को भी मिलेगा कोरोना का टीका। दवा निर्माता कंपनी फाइजर ने बुधवार को कहा है कि उसका कोरोना टीका 12 साल तक के बच्चों के लिए भी सुरक्षित है। कंपनी की इस घोषणा को इस आयु वर्ग के बच्चों के स्कूल जाने से पहले उनके टीकाकरण की संभावना के तौर पर देखा जा रहा है। बता दें, कई देशों में ऐसे वयस्कों को कोरोना टीका की खुराकें दी जा रही है जो कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में अति संवेदनशील हैं। फाइजर का टीका 16 साल या उससे अधिक आयु के लोगों को लगाने की अनुमति है, लेकिन महामारी को रोकने के लिए सभी आयु वर्ग के बच्चों को टीका लगाया जाना महत्वपूर्ण माना जा रहा है। मौसम केंद्र के अनुसार तीन और चार अप्रैल को राज्य के कई इलाकों में आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। बता दें, इस दौरान बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव बन रहा है। इसका असर झारखंड के कुछ जिलों में हो सकता है। इस दौरान हल्की बूंदाबांदी हो सकती है, विशेष बारिश की उम्मीद नहीं है। दूसरे राज्यों से झारखंड आने वालों की कोरोना जांच अनिवार्य। झारखंड में मार्च महीने में कोरोना वायरस संक्रमण की बढ़ती संख्या को देखते हुए राज्य सरकार ने तत्काल कई एहतियात कदम उठाए हैं। बता दें, अब दूसरे राज्यों से झारखंड आने पर लोगों को कोरोना जांच कराना अनिवार्य होगा। साथ ही एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड में भी कोरोना जांच के लिए सैंपल कलेक्शन करने की व्यवस्था करने संबंधी स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने राज्य के सभी डीसी को पत्र लिखा है। बेरोजगारी भत्ता के लिए आज एक अप्रैल से करें अप्लाई। बेरोजगारी भत्ता के लिए आज एक अप्रैल से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो रही है। बता दें, झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant soren की सरकार ने पाँच हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता देने का बड़ा ऐलान किया है। अगर आप भी युवा हैं तो नए वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में झारखंड में बेरोजगारी भत्ता के लिए अप्लाई करने के लिए तैयार हो जाए। बता दें, आज से इन कागजातों के साथ आप अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। साथ ही साथ पड़ताल में यदि आवेदकों की ओर से कोई गलत जानकारी देने का प्रमाण मिलता है तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। बेरोजगारी भत्ता के लिए दस आवश्यक कागजात। आवेदक अपना मोबाइल नंबर तैयार रखे। आवेदन के लिए आधार कार्ड जरूरी है। साथ ही साथ अभ्यर्थी का बैंक में खाता होना अनिवार्य है। आवेदक का बैंक अकाउंट आधार से निश्चित तौर पर लिंक होना चाहिए। अभ्यर्थी के पास सरकारी संस्थान का तकनीकी योग्यता प्रमाण पत्र होना जरूरी है। आवेदक स्पेशल कैटेगरी से हो तो उन्हें विधवा, परित्याग, आदिम जनजाति, दिव्यांग आदि का प्रमाण पत्र देना होगा। बेरोजगारी भत्ता के लिए नियोजनालय का रजिस्ट्रेशन नंबर जरूरी है। साथ ही साथ तीन साल पुराना होने पर नवीकरण आवश्यक है। आवेदकों को अपने स्थायी पता का प्रमाण पत्र, स्थानीयता प्रमाण पत्र देना जरूरी है। अभ्यर्थी को यह शपथ पत्र देना होगा जिसमें उसके किसी रोजगार से नहीं जुड़ने और स्व रोजगार नहीं करने की सत्यता प्रमाणित की गई हो। आवेदक झारखंड के अस्थायी निवासी होने पर ही बेरोजगारी भत्ता के हकदार होंगे।
झारखंड में होली पर गटक गए 125 करोड़ रुपए की शराब। झारखंड में होली के दिन लोग 125 करोड़ रुपए की शराब गटक गए। बता दें, शराब की यह बिक्री 27 व 28 मार्च को हुई है। होली के दिन शराब की बिक्री पर प्रतिबंध था, इसके चलते दो दिन पहले से ही लोगों ने शराब की खरीदारी शुरू कर दी थी। अमूमन प्रतिदिन जहां 9 से 10 करोड़ रुपए की शराब बिकती थी, वहीं होली के पूर्व दो दिनों के भीतर 125 करोड़ रुपए की शराब बिकी गई है। जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप स्थगित, 11 खिलाड़ी कोरोना संक्रमित। झारखंड के सिमडेगा में 3 अप्रैल से होने वाले जूनियर नेशनल महिला हॉकी चैंपियनशिप पर कोरोना का ग्रहण लग गया है। बता दें, कोच समेत 12 खिलाड़ियों के कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद टूर्नामेंट को स्थगित कर दिया गया है। सिमडेगा में महिला सब जूनियर हॉकी के बाद 3 अप्रैल से जूनियर हॉकी के लिए सिमडेगा में तैयारी जोरों पर थी। बता दें, मंगलवार को चंडीगढ़ की टीम का सिमडेगा की धरती में भव्य स्वागत भी किया गया था। कोरोना को लेकर झारखंड के सभी विभागों में रजिस्टर पर हाजिरी बनाने का आदेश जारी। झारखंड सरकार के कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने अगले आदेश तक सभी विभागों को बायोमेट्रिक डिवाइस से हाजिरी लेने के नियम में छूट का आदेश जारी कर दिया है। बता दें, अब कर्मियों को पुरानी व्यवस्था के तहत रजिस्टर पर ही हाजिरी बनानी होगी। ऐसा राज्य में कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या लगातार बढ़ने के कारण किया गया है। झारखंड सरकार का आदेश, जहां ज्यादा मरीज वहां कराए ज्यादा टीकाकरण। झारखंड सरकार में स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने कहा है कि जिन क्षेत्रों में ज्यादा मरीज मिल रहे हैं वहां प्राथमिकता के आधार पर ज्यादा से ज्यादा टीकाकरण कराए ताकि कोरोना के बढ़ते प्रकोप को रोका जा सके। साथ ही जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है उनकी सघन कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करते हुए संपर्क में आने वाले लोगों की जांच जरूर कराएं एवं पॉजिटिव पाए गए मरीजों की ट्रेवल हिस्ट्री भी लें। स्वास्थ्य सचिव बुधवार को रांची समाहरणालय के सभागार में जिले में कोरोना की जांच, उपचार व टीकाकरण आदि की व्यवस्था की समीक्षा कर रहे थे। झारखंड में छह सौ तिरानवे नए मरीज मिले हैं, जो रांची से तीन सौ इक्यावन, बोकारो ग्यारह, चतरा तीन, देवघर तेरह, धनबाद आठ, दुमका उन्नीस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ इक्कीस, गिरिडीह सात, गोड्डा बारह, गुमला तेरह, हजारीबाग पंद्रह, जामताड़ा दो, खूंटी पाँच, कोडरमा सोलह, लातेहार तीन, लोहरदगा छः, पाकुड़ ग्यारह, पलामू दो, रामगढ़ अठारह, साहेबगंज पंद्रह, सरायकेला सात, सिमडेगा सत्ताईस, पश्चिमी सिंहभूम से आठ मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चौबीस हज़ार दो सौ एक है, वहीं एक लाख बीस हज़ार दो सौ तिरसठ मरीज ठीक हुए। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार एक सौ तेरह है, वहीं एक्टिव केस की संख्या दो हज़ार आठ सौ पच्चीस है। भारत में बहत्तर हज़ार सत्तर नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख बासठ हज़ार नौ सौ साठ है, वहीं एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख अस्सी हज़ार तीन सौ पैंतालीस है।
झारखंड की 45 प्रतिशत जनसंख्या में विकसित हुई कोरोना की एंटीबॉडी 55 प्रतिशत को खतरा। झारखंड के 10 जिलों में किए गए एक सीरो सर्वे में पता चला है कि 45 प्रतिशत आबादी पहले ही सार्स कोव टू वायरस से संक्रमित हो चुकी है। SARS CoV two virus Covid nineteen का कारण है और इसकी वजह से शरीर में एंटीबॉडीज बनती है। बता दें, सीरो सर्वे के दूसरे चरण में देखा गया कि 55 प्रतिशत आबादी बीमारी की चपेट में आ सकती है या उनमें वायरस से संक्रमित होने का खतरा बना हुआ है। लेबर कोड के विरोध में आज एक अप्रैल को प्रदर्शन। चार लेबर कोड के विरोध में एक अप्रैल को झारखंड की ट्रेड यूनियनों की ओर से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। बता दें, संयुक्त ट्रेड यूनियन मंच झारखंड के प्रकाश विप्लव ने बताया कि एक अप्रैल को चार लेबर कोड की प्रतियाँ जलाई जाएगी। जगह जगह प्रदर्शन कर इसे फाड़ा जाएगा। राज्यपाल से मिली मेयर आशा लकड़ा। रांची नगर निगम की मेयर आशा लकड़ा ने बुधवार को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। बता दें, इस दौरान उन्होंने राज्यपाल को एक ज्ञापन भी सौंपा। मेयर ने राज्यपाल को बताया कि रांची नगर निगम में नगर आयुक्त मुकेश कुमार मनमानी कर रहे हैं। इसके अलावा नगर निगम में आ रही बाधाओं के बारे में भी राज्यपाल को अवगत कराया। निजी विद्यालय में नामांकित बच्चों को चार सौ पच्चीस रुपया प्रति माह। मुख्यमंत्री Hemant soren ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में ज्ञानोदय योजना अंतर्गत गैर सहायता प्राप्त निजी विद्यालयों में प्रारंभिक कक्षा के रूप में पूर्व प्राथमिक कक्षा में आरक्षित सीटों पर नामांकित कमजोर बच्चों एवं अभिवंचित वर्ग के बच्चों के शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए छः करोड़ रुपए के भुगतान की स्वीकृति के प्रस्ताव एवं तत्संबंधी स्वीकृत्यादेश प्रारूप में अनुमोदन प्रदान किया। मुख्यमंत्री द्वारा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के उपरोक्त प्रस्ताव की स्वीकृति के बाद निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के तहत निजी विद्यालयों में प्रवेश कक्षा के 25 प्रतिशत सीटों पर नामांकित एवं अध्ययनरत कमजोर एवं अभिवंचित वर्ग के ग्यारह हजार सात सौ चौंसठ छात्र छात्राओं को लाभ मिलेगा। रांची सिविल कोर्ट में फिजिकल सुनवाई पर रोक। रांची सिविल कोर्ट में अधिवक्ताओं में कोरोना का संक्रमण पाए जाने के बाद एक बार फिर फिजिकल कोर्ट में सुनवाई पर रोक लगा दी गई है। बता दें, जिला अदालत में एक अप्रैल से सात अप्रैल तक किसी भी न्यायालय में फिजिकल सुनवाई नहीं करने का निर्देश दिया गया है और इस बाबत पत्र भी जारी कर दिया गया है। पत्र में कहा गया है कि सात अप्रैल तक रांची सिविल कोर्ट के सभी न्यायालयों में सिर्फ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही मुकदमों की सुनवाई की जाए। लोहरदगा में ब्रिकेटिंग प्लांट का उद्घाटन। मंत्री कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री रामेश्वर उरांव ने बुधवार को अपने लोहरदगा विधानसभा क्षेत्र के किस्को के तीसिया ग्राम के लैम्प्स बिल्डिंग में ब्रिकेटिंग प्लांट व प्रखंड कार्यालय के पुराने भवन में स्थापित औद्योगिक सिलाई केंद्र का उद्घाटन किया। उरांव ने कहा कि आज से ब्रिकेटिंग प्लांट स्थापित किया गया है। इसमें पेड़ के सूखे पत्ते से ईंधन के लिए ब्रिकेटिंग तैयार किया जा रहा है। बता दें, प्रतिदिन ग्रामीण द्वारा जंगल से पेड़ के सूखे पत्तों को चुनकर लाया जा रहा है, जिसके लिए उन्हें दो रुपये किलो सूखे पत्ते की दर से भुगतान किया जा रहा है।
जुलूस निकालने की मांग करने वालों पर हो कार्रवाई कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस ने बुधवार को कहा कि कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन कर रामनवमी जुलूस निकालने की मांग करने या इस तरह की कोशिश करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। बता दें, कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोर नाथ शाहदेव और राजेश गुप्ता ने संयुक्त रूप से कहा कि राज्य सरकार की ओर से सरहुल, रामनवमी और ईस्टर सहित अन्य धार्मिक त्योहारों को सादगी से मनाने को लेकर पहले ही दिशा निर्देश जारी किया जा चुका है। झामुमो केंद्रीय कार्यकारिणी समिति की बैठक तीन अप्रैल को। झारखंड मुक्ति मोर्चा केंद्रीय कार्यकारिणी समिति की बैठक तीन अप्रैल को पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री Hemant soren के कांके रोड स्थित आवास में होगी। बता दें, झामुमो महासचिव सह प्रवक्ता विनोद कुमार पांडे ने बुधवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि बैठक में वर्तमान राजनीतिक परिस्थिति, मधुपुर विधानसभा उपचुनाव सहित देश के कई राज्यों में हो रहे आम चुनाव एवं संगठनित विषयों पर चर्चा होगी। होमगार्ड जवान का मशाल जुलूस आज, दस हजार जवान होंगे शामिल। झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के बैनर तले होमगार्ड जवान का चौबीसवें दिन भी बुधवार को धरना जारी रहा। बता दें, मौके पर प्रदेश सचिव रमेश्वर पंडित ने कहा कि आज धरना का चौबीसवां दिन है, लेकिन सरकार के स्तर से होमगार्ड जवानों की मांगों पर किसी भी प्रयास का पहल नहीं किया गया। पंडित धरना स्थल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे। बता दें, सरकार का कोई भी व्यक्ति होमगार्ड जवान का सूद लेने तक धरना स्थल पर नहीं आया। प्रदर्शन कार्यकारी अध्यक्ष प्रताप बिरुआ ने कहा कि एक अप्रैल 21 को संध्या पाँच बजे धरना स्थल से जगन्नाथपुर गोल चक्कर तक मशाल जुलूस निकाला जाएगा। पलामू सदर अनुमंडल क्षेत्र में 30 अप्रैल तक धारा 144 लागू। कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए सदर अनुमंडल क्षेत्र में 30 अप्रैल तक धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है। बता दें, सदर अनुमंडल पदाधिकारी राजेश कुमार शाह ने बुधवार को आदेश जारी कर संक्रमण से बचाव के लिए सरकारी दिशा निर्देशों, मास्क एवं सैनिटाइजर का उपयोग तथा सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन सुदृढ़ता से करने को कहा है। बता दें, बीते दिनों पर्व त्योहारों के मद्देनजर सदर अनुमंडल क्षेत्र में 27 मार्च से 30 मार्च तक धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू की गई थी। नए वित्त वर्ष से पुलिस वालों को बड़ी उम्मीद। झारखंड में चतुर्थवर्गीय कर्मचारी से लेकर पुलिस निरीक्षक स्तर तक के अधिकारियों ने उम्मीद जताई है कि नए वित्त वर्ष से उन्हें तेरह माह का वेतन भी मिलेगा और क्षतिपूर्ति अवकाश भी। उनका कहना है कि इस संबंध में पूर्व की सरकार का संकल्प संशोधित होगा, जिस पर मुख्यमंत्री ने भी अपनी मौखिक सहमति पूर्व में दी है। बता दें, पुलिस मुख्यालय से गृह विभाग को अब तक तीन बार रिमाइंडर भेजा जा चुका है। आज से 45 वर्ष से अधिक उम्र को टीका। झारखंड में गुरुवार यानी 1 अप्रैल से 45 वर्ष या इससे अधिक उम्र के सभी लोगों को कोरोना का टीका लगेगा। बता दें, सभी जिलों में इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। टीकाकरण की वही प्रक्रिया होगी जो पूर्व से अन्य लोगों के टीकाकरण में लागू है। ऑनलाइन निबंधन के अलावा टीका केंद्रों पर भी ऑफलाइन निबंधन होगा।
बड़का गांव सीओ पर किसान को गाली देने का आरोप। हजारीबाग जिले के बड़का गांव के सीओ द्वारा एक किसान को गाली देने के आरोप की जांच होगी। बता दें, सीओ पर आरोप है कि चंदौल पंचायत के एक किसान ने पुआल में आग लगने की जानकारी जब मोबाइल पर दी तो सीओ ने उनके साथ गाली गलौज की। बता दें, इस घटना के बाद किसान और बड़का गांव के कुछ समाज सेवकों ने इसकी जानकारी कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख को दी। उन्होंने मामले को गंभीरता से लेते हुए भूमि सुधार एवं राजस्व विभाग के निदेशक सत्यार्थी को मामले की जांच का आदेश दिया है। सरकारी अस्पतालों में खाने के लिए दोगुनी राशि। सरकारी अस्पतालों को मरीजों के तीन समय के भोजन के लिए प्रतिदिन प्रति मरीज अब सौ रुपये मिलेंगे। बता दें, पहले यह राशि पचास रुपये थी। राज्य सरकार ने निदेशक प्रमुख स्वास्थ्य सेवाएं की अध्यक्षता वाली छह सदस्यीय समिति की अनुशंसा पर यह राशि बढ़ाने की स्वीकृति दी है। राज्य सरकार ने केंद्र से राज्य के मदरसों में कार्यरत शिक्षकों के मानदेय के लिए पाँच करोड़ छियासठ लाख रुपए की मांग की है। बता दें, यह राशि central sports scheme for providing quality education in madrasa के तहत वर्ष 2015-16 तथा 16-17 के लिए है, जो केंद्र से अभी तक नहीं मिली है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.